हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
निर्मला का जॉइंट परिवार था, जहां निर्मला अपने 3 बेटों के साथ अपनी 3 बहुओं और अपनी देवरानी कांता और उसकी 2 बहुओं के साथ रहा करती थी। ऐसे ही एक दिन निर्मला अपने 3 बेटों के साथ बाहर जा रही थी, तभी उसकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है और उस एक्सीडेंट में निर्मला समेत उसके तीनों बेटों की मौत हो जाती है। उन चारों की मौत के बाद घर में पूरी तरह शोक छा जाता है। ये देख कांता अपनी दोनों बहुओं से बोलती है,
नीतू, नैना बहू, इस घर में जब से दीदी और उनके बेटे की मौत हुई है तब से यहाँ इस घर में मातम छाया हुआ है, इसलिए उन तीनों पर तुम दोनों थोड़ा ध्यान दो।
मम्मी जी, मैं क्या कह रही थी, अब जब उन तीनों की ना तो सास बची ना ही पति, तो उन तीनों को इस घर में क्यों रखा? दफा कर दो ना उन्हें यहाँ से।
बहू, हम उन्हें यहाँ से नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि ये घर, ये प्रॉपर्टी सब कुछ पहले भैया के नाम था। उनके जाने के बाद ये सब कुछ उनके बेटे के नाम हो गया है और अब इन तीनों के नाम।
वो सभी आपस में बात ही कर रहे थे, तभी वहां पर नंदिनी आ जाती है और अपनी चाची सास से बोलती है,
छोटी माँ, वो खाने में क्या बनेगा?
बना ले बहू, जो तुझे ठीक लगे।
जी माँ।
अरे नंदिनी दीदी, पनीर बना लेना, साथ ही चाप भी।
ठीक है नीतू, मैं बना देती हूँ।
इस तरह से नंदिनी किचन में चली जाती है और खाना बनाने लगती है, तो वहीं कांता अपनी बहू से बोलती है,
बहू, ये क्या किया तूने? मतलब कैसे किया तूने? उसको हुक्म भी दे दिया और उसको पता भी नहीं चला।
हाँ मम्मी जी, यही तो है नीतू की ट्रिक। हम उनको यहाँ से निकाल नहीं सकते हैं तो क्या हुआ, हम उन्हें उनके ही घर में नौकरानी तो बना सकते हैं ना।
इतना बोलकर अब तीनों हंसने लगते हैं। तो वहीं इस बात से अनजान नंदिनी, सुहानी और नंदिता कि उनके साथ आने वाले समय में कुछ बहुत ही बुरा होने वाला है। वो तीनों बेचारी अपनी चाची सास को अपनी सास और अपनी दोनों देवरानियों को अपनी छोटी बहन समझकर उनकी सेवा करती हैं। ऐसे ही अब समय गुजरने लगता है और समय के साथ साथ नैना और नीतू उनसे काम करवाने के साथ साथ उन पर अत्याचार भी करने लगी। ऐसे ही एक दिन
सुहानी दीदी, ओ सुहानी दीदी, आज की डेट में आपका खाना बनेगा कि नहीं? हाँ बस बन गया। न जाने कब तक इनका यही चलता रहेगा।
कुछ देर बाद अब सुहानी नैना को खाना परोस देती है और अब जब नैना जैसे ही खाने का पहला निवाला अपने मुंह में डालती है, वैसे ही खाने को उगल कर खाने की प्लेट फेंकते हुए अपनी जेठानी से बोलती है,
थू, कितना गंदा खाना बनाया है तुमने।
क्या हुआ नैना?
क्या हुआ?
अरे ये पूछो क्या नहीं हुआ, भला इतना गंदा खाना कोई कैसे बना सकता है?
अरे पर हुआ क्या है?
हुआ क्या है, रुको मैं आपको अभी बताती हूँ।
इस तरह अब नैना सुहानी का हाथ पकड़कर किचन में ले जाती है और उसका बनाया हुआ खाना जबरदस्ती उसके मुंह में ठूंसती है। इस तरह की बदतमीजी देख सुहानी बोलती है,
नैना ये क्या बदतमीजी है?
बदतमीजी अभी की ही कहाँ है भाभी, बदतमीजी तो होनी बाकी है।
नैना अपनी जेठानी पर चिल्लाने लगती है। तभी घर में सब इकट्ठे हो जाते हैं, जहां उनकी बहस देख नैना की सास सुहानी से बोलती है,
बहू क्या हुआ, क्यों घर में इतना हंगामा मचा रखा है?
मम्मी जी, आपकी इन दो विधवा बहू का तो मुझे नहीं पता कि ये सर पर चढ़कर नाच रही है या नहीं, लेकिन सुहानी दीदी सर पर चढ़कर बहुत नाच रही है। संभालो इन्हें, कहीं ये सर चढ़कर तांडव न करने लगे।
अरे बहू, पर हुआ क्या?
इस तरह नैना कांता को सारी बात बता देती है। ये सुनकर कांता कुछ नहीं बोलती और अपने कमरे में चली जाती है। तो वहीं अपनी देवरानी की ऐसी हरकत देख सुहानी को बहुत बुरा लगता है। बेचारी सुहानी आंखों में आंसू लिए अपने कमरे में चली जाती है और कुछ देर बाद नंदिनी और नंदिता सुहानी के पास आती हैं, जिसके बाद वो उससे पूछती है।
सुहानी क्या हुआ? नैना तुम पर इस तरह क्यों चिल्ला रही थी? तुमने सच में खाना खराब बनाया था क्या?
नहीं दीदी, मैंने खाना खराब नहीं बनाया था, बल्कि मैंने तो खाना सही बनाया था। नैना इस तरह क्यों कर रही है, किस लिए कर रही है, मैं नहीं जानती, लेकिन मैं इतना ज़रूर समझ गई हूँ, नैना और नीतू बहुत चालाक है और ये दोनों हम तीनों विधवा के ऊपर अत्याचार करने वाली हैं।
सुहानी तुम चिंता मत करो, हर जोड़ का तोड़ होता है। ठीक उसी तरह इन दो चालाक औरतों का ना कोई ना कोई तोड़ जरूर होगा।
दीदी इन दोनों का तोड़ तो अब सिर्फ बुआ के पास है।
इस तरह अब नंदिता और नंदिनी सुहानी को देखने लगते हैं और सुहानी अपनी बुआ सास को फोन लगाती है और सारी बात बता देती है। ये सुनने के बाद उन तीनों विधवा बहू की बुआ सास उनके घर आ जाती है। अपनी नंद कांति को देखकर कांता बोलती है।
कांति दीदी आप यहाँ क्या करने आई हैं?
क्या करने आई हूँ मतलब? कांता, मैं अपनी भाभी और उनके बच्चों के शौक में नहीं आई, इसीलिए मैं अभी यहाँ आई हूँ। अब यहाँ आई हूँ इसी बहाने मैं अपनी तीनों विधवा बहुओं को भी देख लूंगी, साथ ही मैं अपनी दो चालाक, मेरा मतलब तुम्हारी दो सुहागन बहुओं का भी चाल चलन देख लूंगी।
कांति की बात कांता के सर के ऊपर से चली जाती है। ऐसे ही अब 2 से 3 दिन गुजर जाते हैं, लेकिन नैना और नीतू का बर्ताव अपनी तीनों विधवा जेठानियों के प्रति बिल्कुल भी नहीं बदलता और वो आए दिन उनको उल्टा सीधा बोलती रहती है। ऐसे ही एक शाम नैना और नीतू अपनी बुआ सास और अपनी सास कांता के साथ बैठकर टीवी देख रही थी। तभी नीतू अपनी जेठानी को आवाज लगाते हुए कहती है।
जेठानी जी, हम लोग यहाँ कब से चाय का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन आप लोगों के अंदर शर्म नाम की चीज़ है या नहीं?
नीतू बहू, ये कैसे बात कर रही है तू अपनी जेठानी से? अरे तू उसके ऊपर हुक्म चला रही है, इससे अच्छा है कि तुम खुद चाय बना लो। अगर तूने अभी खुद से चाय बना ली होती ना तो अभी तक चाय आ जाती।
बुआ जी, आप तो मुझे मेरा काम मत ही समझाइए, क्योंकि मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ कि मेरा काम क्या है। हाँ।
इतना बोलकर नीतू वहां से चली जाती है। तो वहीं कांति को सब देखकर अब पता चल जाता है कि कांता की दोनों चालाक बहू कितनी चालाक बन रही हैं और अब वो अपनी तीनों विधवा बहू को अपने साथ ले जाने का फैसला कर लेती है।
कांता, मैं सोच रही थी कि कुछ दिनों के लिए तेरी तीनों विधवा बहुओं को अपने घर ले जाऊं। इन तीनों का मन भी बहल जाएगा और खालीपन भी दूर हो जाएगा।
दीदी, अगर आप इनको ले गई तो इस घर को कौन संभालेगा?
हाय, तेरी ये दोनों बहू नहीं है तेरे साथ इस घर को संभालने के लिए। खैर कुछ भी हो, मैं अपनी तीनों विधवा बहुओं को लेकर जा रही हूँ अपने घर। कुछ दिनों के लिए वहाँ रहेंगी तो इनका मन बहल जाएगा।
हाँ, वैसे दीदी बोल तो बिल्कुल सही रही है। मेरी देखभाल करने के लिए मेरी दोनों बहू है और वैसे भी मेरी दोनों बहुएं चाहती ही थी कि ये तीनों विधवा यहाँ से चली जाए। हाँ दीदी, क्यों नहीं, आप इन तीनों को अपने घर ले जाइए और जब इन तीनों का मन बहल जाए तो इनको भेज देना।
इस तरह शाम को कांति, नंदिनी, सुहानी और नंदिता को अपने घर ले जाती है। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और कांता की बहू अब कांता से ही काम करवाने लगती है। और ऐसे ही एक दिन,
मम्मी जी, खाना अभी तक नहीं बना, आज मुझे खाना मिलेगा या नहीं?
हाँ बहू, ला रही हूँ।
इस तरह कांता नैना के सामने खाना परोसती है और खुद को नौकरों की तरह देख उसको खुद के किए पर पछतावा होता है और वो खुद से बोलती है।
मैंने मेरी तीनों बहुओं के साथ कितना गलत किया। आज उनके ना होने की वजह से मेरे घर में नौकरानी बनी बैठी हूँ। हाँ, मैं नंद जी को फोन करती हूँ, क्या पता दीदी मुझे समझ सके।
इस तरह कांता अपनी नंद को फोन करती है और उसे बोलती है।
हेलो दीदी, मेरी तीनों विधवा बहुएं कितनी अच्छी थी, उनके रहते उन्होंने मुझे कभी काम नहीं करने दिया। अब जैसे ही वो तीनों यहाँ से गई हैं, तब से मेरी इन दोनों चालाक बहुओं ने मेरा जीना हराम कर दिया है। वो तीनों भले ही मेरी सगी बहुएं नहीं थी, लेकिन उन्होंने सगी बहू से बढ़कर मुझे प्यार किया और मुझे इज्जत दी। लेकिन मेरी ये दोनों नागिन की तरह चालाक बहुओं ने मुझे घर में नौकरानी बनाकर रख दिया है।
मैं जानती हूँ कांता कि तेरी दोनों बहुएं काफ़ी चालाक हैं, इसलिए मैं भाभी की तीनों विधवा बहुओं को यहाँ लेकर आ गई। मैं चाहती थी कि तुझे तेरी बहुओं की असलियत पता चले।
हाँ दीदी, आप जो मुझे सबक सिखाना चाहती थी वो सबक मुझे मिल गया है। मैं चाहती हूँ कि इस घर की असली मालकिन मेरी तीनों बहुएं हैं, इस घर में वापस आ जाए। इसलिए आप कल के कल मेरी तीनों विधवा बहुओं को लेकर आ जाइए।
कांता की बात से कांता की नंद सहमत हो जाती है और अगली सुबह वो उन तीनों विधवा बहू को लेकर आ जाती है। उन तीनों विधवाओं को देखकर नीतू अपनी सास से बोलती है।
मम्मी जी, ये तीनों विधवा यहाँ क्या कर रही हैं? इनको बोलो ये दोबारा बुआ जी के घर चले जाएं। यहाँ इनकी कोई जगह नहीं है। अगर ये यहाँ रही तो पहले की तरह हमारा दिन खराब ही जाएगा।
उनकी बात सुनकर कांता नीतू को एक जोरदार थप्पड़ मारती है।
बस करो तुम दोनों, ये घर इन्हीं तीनों का है, समझी? और तुम दोनों कैसी हो, तुम्हारा असली रूप तो मैं जान चुकी हूँ। तुम जैसी चालाक बहू पाकर मेरी किस्मत फूट गई है, पर मैं अपनी इन तीन बहुओं को इन्हीं के घर से निकालकर इनकी किस्मत खराब नहीं होने दूंगी। अब मेरी असली बहू तुम दोनों नहीं बल्कि ये तीनों विधवा बहू है, समझी? अगर किसी को जाना है तुम दोनों में से तो जा सकती हो।
इस तरह से कांता की दोनों बहुओं को अक्ल आ जाती है और वो दोनों अपनी गलतियों की माफ़ी मांग लेती हैं, जिसके बाद एक बार फिर से कांता अपनी दोनों चालाक बहू और अपनी 3 विधवा बहू के साथ आराम से उस घर में रहने लगती है।
व्योम और साक्षी की शादी धूमधाम से संपन्न हो जाती है, जिसके बाद विदाई का समय होता है। लेकिन साक्षी की बहन हनी दोनों का दरवाजा रोककर बोलती है।
जीजू आप ऐसे ही जा रहे हैं, जूते नहीं पहनेंगे?
पहनूंगा ना, यहीं तो रखे हैं।
ये देखिए जूते तो मेरे पास है जीजू, तो पहनेंगे कैसे आप?
अरे मेरे जूते तुमने कब लिए? लाओ दो, मुझे पहनने हैं।
ऐसे कैसे जीजू, पहले पैसे दो फिर जूते लो।
अच्छा, बिना पैसों के नहीं दोगी मतलब?
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं। चलिए अगर जूते पहनने हो तो पैसे दीजिए, पूरे 11,000।
साली जी थोड़ा सा तो डिस्काउंट दो।
नहीं नहीं जीजू, मैं आपको अपनी सुंदर सी बहन दे रही हूँ तो इतना तो बनता है। चलिए जीजू, मेरी तरह नखरे करना बंद कीजिए।
दे दीजिए ना, वैसे भी सालियों को जीजू से पंगे लेने में मजा आता है, और ये तो हनी का हक भी है और रस्म भी।
तुम भी ना अपनी बहन की साइड ले रही हो।
जी लेनी तो पड़ेगी।
अच्छा ठीक है, ये लो,
ये क्या जीजू, आधे पैसे? नहीं, मुझे तो पूरे पैसे चाहिए। वो सामने आपकी पॉकेट में है ना 2000 वाले नोट, वो भी दे दीजिए। चलिए मैं खुद ही ले लेती हूँ, आप कष्ट मत कीजिए।
ले लीजिए साली साहिबा।
व्योम के इतना कहते ही हनी उसे प्यार से छूकर उसके पॉकेट से पैसे निकाल लेती है, जिसके बाद व्योम को उसका टच थोड़ा सा अजीब लगता है। जिसके बाद साक्षी की विदाई हो जाती है और वो अपने ससुराल में आ जाती है, जहां व्योम उसे कमरे में रोमांटिक होकर गोद में उठा लेता है और बेड पर लेटा देता है। और उसके बाद वो दोनों अपनी जिंदगी की नई शुरुआत करते हैं। ऐसे ही कुछ दिन बाद साक्षी अपने पग फेरे की रस्म के लिए अपने मायके आती है। तभी उसे छोड़कर व्योम जाने ही लगता है कि तभी हनी अपने जीजू का हाथ पकड़कर रोकते हुए बोलती है।
अरे जीजू, आप इतनी जल्दी कहाँ जा रहे हैं? आप भी तो पहली बार आए हैं, कम से कम यहाँ 2 दिन तो रुकिए।
अरे नहीं नहीं हनी, मुझे ऑफिस का बहुत काम है, शादी के लिए भी बॉस से काफी छुट्टी ली थी।
माँ, आप ही कहिए ना कि जीजू यहाँ कुछ दिन रुक जाएं, मुझे आप दोनों के साथ रहना है। प्लीज जीजू, मान जाइए ना।
हाँ बेटा, रुक जाओ।
व्योम, हनी इतना कह रही है तो आप रुक जाइए ना मेरे लिए प्लीज।
अच्छा ठीक है, रुक जाता हूँ, ओनली फॉर वन डे।
Yes जीजू रुक गए। अब हम दोनों जीजा साली एक साथ खूब मस्ती करेंगे। अब वो टाइम आ गया जब मैं जीजू के नहीं, अपने व्योम के करीब रहूंगी।
हाँ ठीक है।
तुम सब बैठो, मैं सबके लिए चाय बनाकर लाती हूँ।
ठीक है माँ, मैं सामान रख कर आती हूँ।
चलो कोई नहीं है अभी। जीजू बताइए आप क्या खाएंगे, आपको क्या पसंद है, मैं वही बना दूंगी।
नहीं हनी, तुम तकलीफ मत करो, मुझे कुछ नहीं खाना। और जहाँ तक मेरे खाने की बात है तो तुम्हारी दीदी मेरा ख्याल रख लेगी।
ओह ठीक है जीजू, मुझे कुछ करना पड़ेगा, ये मुझसे बात ही नहीं कर रहे ठीक से। अच्छा जीजू, मैं आपको अपने कैंप की फोटो दिखाती हूँ, 1 मिनट, मैं अभी लाई।
हनी इतना बोलकर फोटो लेकर आती है और जानबूझकर सोफे पर बैठे व्योम की बाहों में आकर गिर जाती है और बोलती है,
ओ सॉरी जीजू, गलती से मेरा पैर फिसल गया, आपको लगी तो नहीं?
अरे मैं तो ठीक हूँ, तुम बताओ, तुम्हारे लगी तो नहीं ना? उठो और यहाँ बैठो।
जी जीजू, मैं तो ठीक हूँ, आपकी गोद में गिरकर बच गई, वरना तो लग ही जाती।
कोई बात नहीं।
कुछ देर में दोनों माँ बेटी आ जाती है तो हनी दूर होकर बैठ जाती है। सब हंसी मजाक करके चाय नाश्ता करते हैं। रात को सब सो जाते हैं, लेकिन हनी व्योम को अपना बनाने के बारे में सोचते हुए बोलती है।
मुझे कुछ तो करना पड़ेगा, वरना मेरा व्योम मुझसे दूर हो जाएगा। वो बस कल तक ही रुके हैं, फिर चले जाएंगे। काश व्योम की शादी मुझसे होती, माँ मुझे व्योम का रिश्ता दिखाती। इतना हैंडसम लड़का सिर्फ मेरी किस्मत में होना चाहिए था, ना कि मेरी बहन साक्षी के। माँ ने भी मुझे ये कहकर रोक दिया कि पहले बड़ी बेटी की शादी होती है। अगर साक्षी की जगह मैं बड़ी होती तो आज व्योम मेरा होता, मैं उसके साथ खुशी से रहती। खैर, मुझे नींद भी नहीं आ रही, मन कर रहा है अपने व्योम से लिपट कर सो जाऊं। देख कर आती हूँ वो सोए हैं या नहीं।
हनी उसे देखने के लिए जाती है। वहीं साक्षी व्योम से पानी लाने को कहती है।
अच्छा मैं पानी लेकर आता हूँ, तुम रुको।
व्योम पानी लेने जाता ही है कि रसोई में व्योम को अकेला पाकर हनी उसके कंधे पर प्यार से हाथ रखती है। तभी डरकर व्योम पीछे मुड़ता है और बोलता है।
अरे हनी, तुम सोई नहीं, यहाँ क्या कर रही हो?
वो जीजू, मुझे नींद नहीं आ रही थी तो मैं किचन में आ गई, भूख भी लग रही थी।
अच्छा ठीक है, टाइम से सो जाना।
ठीक है जीजू।
हनी इतना बोलकर एक टेबल पर चढ़कर ऊपर रखे डब्बे में से स्नैक्स निकालती है कि तभी जानबूझकर वो गिर जाती है।
आवाज सुनकर व्योम पलटता है और उसके पास आता है। तभी हनी रोने लगती है।
आ मम्मा लग गई मुझे, आ बहुत दर्द हो रहा है जीजू, मुझे चोट लग गई, बहुत दर्द हो रहा है।
ओहो हनी, तुम भी ना ध्यान से कुछ नहीं कर सकती, हमेशा गिरती पड़ती रहती हो।
जीजू मुझे बाद में डांटना, पहले मेरी थोड़ी हेल्प करके उठा तो दीजिए।
अच्छा ठीक है।
आउच, आ जीजू मुझसे उठा ही नहीं जा रहा है, प्लीज जीजू आप मुझे रूम तक छोड़ दीजिए।
वो उसे गोद में उठा लेता है कि तभी साक्षी आ जाती है और बोलती है।
अरे हनी, क्या हुआ तुझे? और व्योम, आप तो पानी लेने गए थे, आए नहीं?
रसोई में चढ़कर कुछ उतार रही थी तुम्हारी बहन कि गिर पड़ी, इसके पैर में लग गई।
ओहो, ये लड़की इतनी बड़ी हो गई है लेकिन बच्चों वाली हरकतें अभी तक नहीं गई। जाइए आप इसे कमरे में छोड़कर आइए।
ठीक है,
व्योम उसे कमरे तक छोड़ने जाता है और फिर बेड पर लिटा देता है और साक्षी उससे दवाई लगा देती है और बोलती है।
दवाई लगा दी है, अब चुपचाप से सो जा, समझी?
सब अच्छा चल रहा था लेकिन ये बीच में आ गई। हम दोनों इतने अकेले थे, मैं व्योम की बाहों में रहती, उससे प्यार से बात करती, लेकिन साक्षी ने सब खराब कर दिया। अपना पैर तोड़वा कर भी मुझे कुछ ज़्यादा हासिल नहीं हुआ। ठीक है दीदी,
चलो अब तुम आराम से सो जाओ हनी। ओके चलो साक्षी।
इस तरह दोनों अपने रूम में जाकर सो जाते हैं। ऐसे ही हनी उसके करीब आने की सोचती है लेकिन कुछ नहीं कर पाती और व्योम अपने ऑफिस चला जाता है। साथ ही कुछ दिन में साक्षी को व्योम अपने घर ले आता है। वक्त बीतता है, हनी व्योम के लिए उसके पास जाने को तरस रही थी और वो खुद से बोलती है।
बस अब मैं और व्योम के बिना नहीं रह सकती, मुझे अपने व्योम के पास जाना ही होगा। माँ से कुछ बहाना बनाकर साक्षी के घर जाना ही होगा।
ऐसे ही हनी अपनी माँ से बहाना बनाकर साक्षी के पास चली जाती है और जैसे ही दरवाजा खुलता है वो आकर सबसे पहले अपनी दी के गले से लिपटकर बोलती है।
आ दीदी मुझे आपकी कितनी याद आ रही थी, I miss both of you.
अरे अभी 3 महीने पहले ही तो मिली थी, इतनी जल्दी याद आ गई तुझे?
ओहो दीदी 3 महीने आपको पता है कितने होते हैं? अरे जीजू आपको तो मैंने कुछ बोला ही नहीं, कैसे हो आप जीजू?
ठीक हूं मैं, तुम अचानक कैसे? मैं देख रहा हूँ इसका बिहेवियर बहुत चेंज हो गया है, अजीब तरीके से देखती है।
बस जीजू ऐसे ही।
चल ठीक है, फ्रेश होकर खाना खाने आ जा, मैं खाना गर्म कर दूं।
ठीक है दीदी।
इस तरह वो अंदर आती है, फिर फ्रेश होकर डिनर करती है। अगले दिन साक्षी किसी काम से बाहर गई थी। मौके का फायदा उठाते हुए हनी व्योम के बाथरूम में नहाने चली जाती है। तभी व्योम भी नहाने के लिए बाथरूम में घुसता है कि हनी टॉवल में उसे हक कर लेती है। तभी व्योम घबरा कर बोलता है।
हनी, तुम यहाँ मेरे बाथरूम में? छोड़ो मुझे, ये क्या कर रही हो? पागल हो गई हो क्या? मुझे बाहर जाने दो।
ओ मेरे प्यारे व्योम, अब और कितना दूर रहोगे मुझसे? मैं तुम्हारे लिए तो यहाँ आई हूँ और तुम मुझे ही टाइम नहीं दे रहे हो।
तुम्हारा दिमाग तो ठिकाने पर है, क्या बहकी बहकी बातें कर रही हो? छोड़ो मुझे, कहीं साक्षी ने देख लिया तो वो मुझे ही गलत समझेगी और मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ। हटो, मैंने बोला ना।
व्योम, मेरे साथ ऐसा मत करो, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, जब से मैंने तुम्हें देखा है तब से। और वैसे भी साली तो आधी घरवाली होती ही है।
तुम्हें ये मेरी बात समझ आ रही है या नहीं? छोड़ो मुझे, मैं साक्षी से प्यार करता हूँ। तुम्हारे बहाने और टच मुझे सब समझ आ गया था, लेकिन मैंने इग्नोर कर दिया। तुम अपनी बहन का ही घर उजाड़ना चाहती हो, शर्म नहीं आती?
तुमसे प्यार करने में मुझे कोई शर्म नहीं है, और उजड़ता है तो उजड़ने दो। मैं तुमसे शादी करूंगी क्योंकि फिर हम दोनों साथ में रहेंगे।
तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है और मुझे उससे बोलना ही पड़ेगा।
ये बोलकर वो बाथरूम से बाहर आ जाता है। तभी हनी भी बाहर आती है और उसका हाथ पकड़ते हुए बोलती है। तभी साक्षी उन्हें ऐसे ही देख लेती है, जिसे देखकर उसे बहुत बड़ा धक्का लगता है।
तो मेरे पीछे ये चल रहा था तुम दोनों का। व्योम, तुमने मुझे धोखा दिया, मेरी बहन के साथ ये सब, छी छी।
नहीं साक्षी, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। तुम जो देख रही हो वो गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
दीदी अच्छा है आप आ गए, देखिए ना जीजू मेरे साथ क्या करने की कोशिश कर रहे थे। आप सही वक्त पर आ गई, वरना मेरे साथ।
साक्षी, इसकी बात पर भरोसा मत करना, ये झूठ बोल रही है, मुझ पर झूठा इल्जाम लगाई जा रही है। ये कब से मेरे पीछे पड़ी है और बहकी बहकी बातें कर रही है। भला मैं तुम्हारे साथ ऐसा क्यों करूंगा? तुम्हारे घर पर भी ये मुझे गलत तरीके से छू रही थी और जब कल आई थी तो कैसे लिपट गई थी मुझसे, तुमने देखा था ना साक्षी? साक्षी, मैं ऐसा नहीं हूँ, ये मेरे बाथरूम में जानबूझकर आ गई थी। मेरा यकीन करो साक्षी, मैं तुम्हारे सर की कसम खाता हूँ।
नहीं दीदी, जीजू झूठ बोल रहे हैं, इन्होंने जबरदस्ती की है मेरे साथ, बाथरूम में घुस गए थे ये जबरदस्ती।
साक्षी उसके पास आकर उसे एक जोर का तमाचा मारती है और बोलती है,
हद होती है हनी झूठ बोलने की भी। तुमने अपनी बहन के सुहाग पर ही नजर डाली, उन पर झूठा इल्जाम लगा रही हो। ये नाम का मंगलसूत्र नहीं पहना मैंने, अच्छे से समझती हूँ, उन्हें जानती हूँ वो क्या कर सकते हैं और क्या नहीं। ये मेरी आत्मा तक जानती है। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इतना घटिया इल्जाम मेरे पति पर लगाने की? मैं तुम्हें मारूं या पुलिस के हवाले करूं या तेरी इस गंदी हरकत के लिए माँ को बताऊं, उससे पहले तू ये घर छोड़कर खुद चली जा, क्योंकि अगर मैंने अपना मुंह खोला तो आगे जाकर तुझसे कोई भी शादी नहीं करेगा। जा, चली जा मेरी नजरों से।
Thank you साक्षी, मुझ पर विश्वास करने के लिए। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और जिंदगी भर सिर्फ तुमसे करूंगा।
I know Vyom.
कुछ देर बाद हनी उसका घर छोड़कर चुपचाप चली जाती है और दोनों पति पत्नी साथ रहने लगते हैं।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।